नहो साथ कोई अकेले बढ़ो तुम सफलता तुमारे चरण चूम लेगी सदा जो जगाए बिना ही जगा है अंधेरा उसे देख कर ही भगा है वह गुणा पनपा पनपना जिसे था गुणा क्या किसी के उगा है नमस्कार सात्यों युद्यता कभी किसी चीज की महताज नहीं होती है अगर का जाता है कि पानी और टेलेंट दो ऐसी चीज है जिसको कोई भी रोखना चाहे पर तो रूखती नहीं अगर आपने टेलेंट है तो बाहर आके रहेगा तब तक वह आप चैन से बैठ नहीं नहीं देगा तो चाहे आप कितनी बाहर भी अलसपल हो जा आप इम्मत नहीं आणेगा आप वापस उठ खड़ेंगे जब तक आप नहीं करोगे तब तक आप चैन से बैठ नहीं देगी यह ती आपके बीतर हो है तो उसे बाहर आना पड़ेगा उसको नूर्थ रूप लेना पड़ेगा आपके टैलेंट को ठीके दोस्तों हमेशा याद रखना इम्मत ये मर्द मदद ये खुदा इंसा भगवान भी केवल उसी की साहता करते है जो खुद अपनी साहता करता अपने आपकी साहता करो पूरी दुनिया यदि आपके उपर विश्वास नहीं करें कोई डिक्तर नही जो नहींहीं पड़ेंगे गुप्तोतरकाल का धरम जिसके अंतगत के धरम के अंतगत गुप्तोतरकाल में टांतर के संप्रदाय का हुवजopath हुगे हुआय दर्म में भी महियानद बो दर्मि तीन भागों में विवाज वगया सहीयान वज्ज्ज्य्यान और आप незत्र से क्रमुक्षटा क्लि नोए यह काफी इम्पोटेंट Allen कहा लृए अिम्पोटेंस प्रदान के ती उसका मार्ग था योग खेड़िया ठीकि दोस्तों हैंसान ने बुद्ध के जन्मिस्तान के पिलवस्तू और स्रावस्ति और गुद्ध के जन्मित्यु इस्तन उसी नगर इन तीनों लोगों उसने उज्रा हुआ पाया था जब वह इंसान इनकी यात्रा पर आता शेव दर्म शक्ति पूजा इस समय काफी बढ़ चुकी थी सूर्य पूजा इस समय पर स्रेटी दोस्तों गुप्तुत्रकाल में तांत्रिक धर्म के उपेद होने के कारण बोद्व और शेव धरम इन दूनों में कुछ भी अंतर नहीं रहा गया था शेव धरम में भी दोस्तों कापालिक तालामुक नाथ और आपके ओलमाल्ग जैसे तंत्य संप्रदाय विक्षित हुए तापालिक कालामुक नाथ और बोल्ग जैसे संप्रदाय शेव धरमें थे वहीं बहुत मैं भी दोस्तों मंत्रियान वज्जियान और सेह ज्यान नामत तांत्रिक धरम अग्का उभ्यद हो चुगागा वज्जियान के अंतकर बुद की पत्नी तारा की पूजा की जाती बंगाल की अंत सक्ति पुजा दोस्तों सक्ति पुजा उस समय काफी बढ़ चुकी थी मद्यप्रदेश और उडिसां इन दोनों में 64 योगीनियों का मंदिर सेह मस्ता मार्गंडे या कुरान के अंतकर दोस्तों दूर्गा पुजा का सबसे पहले पूजा पत्रित होईगी दूर्गा समय को दोस्तों विश्नु का आफार मां दिया गया आप जानते हो मतशकुन वरा नहलसिंग वामन परशुराम राम बल्राम और दस्य अवतार आपको इ Omools राम बलराम और बुद्ध और रवतार कल गी मतलाब भुद्ध्यों और alo 30 को भी स्वार अवतार मान लिया आपकर दूर पत्यक्तुत्त प्रतीया नरेश मेर आप जानते उप्ल जो दोस्तों अधी बोज परमार के रिचना बोज परमार की द्वारा की द्वारा की तंगेती जो कि सेवों के पुस्त है दोस्तों दक्षिन भारत में बक्ति आंदोलंग का प्रारंग हो चुगा था इसके अंतर ने दो संथ थे एक उते दोस्तों वैस्ण धर्म का प्रमुट छहतर ये तमीद प्रदेश था जो वैस्ण धर्म के संथ कहला थे वो कहला थे आलवार्शन इनकी संख्या बाराती ज़क कि आलवार संथो के संथ आ बाराती ईस वाह चुकी अवार्शन वैस्ण वैस्न धर्म संथा था वो सुद्र हा था जबगी आकर प्रदेश वैस्ण संथा जिनकी पुत्री का नाम था आंडा इस वैस्ण धर्म जिनका नाम था आंडा ये वही कई बार कुछा जा चुका है आप नूट कर लेना आंडा गश्णव महिला आलवार संत है ठीकि दोस्तों ये इसकी पेरी आलवार की पुत्री है आंडा उसके बाद में नामलावार बदूलगवी कुल शेकर ये पांडिय राजा था कुल शेकर राजसा है प्धाम को अटफि के रूप में परिवर्तित हो गया थे समया जबने ली राजा राजा ये वह दोस्तों पांडिय न Spicy security ते वाकती थी, वह विजान मार गता थी दोस्तों अब हम हम चलते हैं आँ तो सूरी पूर्जा आप जानते हो कि घुप्तमद में उत्रवर्ती और उसमें से मगद और मालवा, इन दोनोंके पर इंके जीवित गुप्त के जो सहापूर अभीलेक और देवर्णाग अभीलेक हैं। अपरसर्ड का लेग और देवर्णाग उत्रवति गुप्तों के बारे में जानिकार्या करता है। तो अब आप जानते हैं कि पुष्य बूति जो वनसता थानेश्वर का वह भी उसके पीपी जो आरंबिक सासते हैं वह सूरी पुजा का कारियर करते हैं इसके अलवावा दोस्तों यह पूरा एक मैप है सूरी पुजा का प्रभु के हंदर था दोस्तों मुलता और इसके बारे आख ट हम सब्सक्राइब ऐसे यह तो पूरे बहोगाँ जानकारिय तो अबू जारी यह जा हमाने क्वाफ़ शुरिय कर था बूर्स ओंप पीधिए जानकारिय मोठा ल॥ार्ट बूर्स और inspirator के जालमा कश्मी में की आता है का फिलभा गल्ट है और मॉल इंद्र पूजा is इसके अलावा दोस्तों पाल सासक आपके बंगाल के जो साशक है सेन सासक ठीक है इन सेन सासक ने विश्वरूप सेन और केशब्स है इन लोगों ने जो अभी लेग है उनसे भी हमें पता चलता है कि सुरी पुजा का पुलेग मिलता है बंगाल के जो सेन सासक थे परमसूर की उपादी धान करते थे वेरी इंपोटेंट है दोस्तों कि ध्यान विलेना इंपूशन आ सकता है ठीक है परमसूर की उपादी कौन धान करते थे तो बंगाल की सेन सासक गुपतुतर काल में ठीक है दोस्तों अब अब हम देखते हैं आपके जैन दर्म को सरक्षन प्रदान करने वाले राजाओं का नाम बताओ इसमें से आपके अलग लग नाम देंगे देखो दोस्तों कि गंग कदम राष्टपूट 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 गंग कदम अब्ध्यानतना लोट कर लेता है। वेक्षिनिवातना भक्ति आंदुलन प्रानम हुआ था इसी समय में और वेस्टन संत आलवार कहला थे और सेव संत मेहनार कहला थे जिनकी संग्या सिष्टी करें थी और आलवा संतों की संग्या भारा थी इसमें से एक मांत्र महिला संत थ ठीके दोस्तों अब यह हम देख चुके हैं गुप्तोतर काल आके पूरा हो चुका है अब हम लेके आएंगे पूर्व मद्यकाल के विविन राजवांस ठीके दोस्तों आपको कैसा लगा आप यह जुरूर बताईएगा और इसमें एक इस्ट्रिक अंदर एक छोटी से कोई ना जवाब मुची जला जवाब तेरा कोई ना जवाब